दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा किसी एक number ki call को silent kaise karte hain, mute kaise karte hain. अगर हम अपने फ़ोन को silent कर देते हैं तो ऐसे में सभी incoming call silent हो जाती है। लेकिन अगर आप चाहते हैं किसी ek number ki call silent हो जाए, दो नंबर, तीन नंबर, इस तरह से आप जितने चाहे उतने number ki call को silent कर सकते हैं। अगर आपको किसी बंदे को ब्लॉक नहीं करना है, आपको सिर्फ उसे इग्नोर करना है, तो ऐसे में आप उस बंदे की कॉल को अगर mute कर देंगे या कह लो silent कर देंगे तो वो आपको कॉल करेगा तो आपके फ़ोन में ringtone नहीं बजेगी। बाकी जितने भी लोग कॉल करेंगे सभी लोगों की कॉल आने पर ringtone बजेगी। तो अगर आप किसी ek number ki call को silent करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना है, अपने फ़ोन में रिकॉर्डर ऐप को ओपन करना है। सभी एंड्रॉयड फ़ोन में रिकॉर्डर नाम से ऐप होता है। आपके फ़ोन में आइकॉन अलग होगा लेकिन नाम सेम होगा। आपको रिकॉर्डर ऐप को ओपन करना है और यहाँ पर आपको एक silent फाइल को रिकॉर्ड करना है, यानी कि आपको रिकॉर्डिंग को ऑन करना है और पाँच छः सेकंड तक आपको कुछ नहीं बोलना है, तो एक silent फाइल रिकॉर्ड हो जाएगी। कैसे करना है यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ। इस पर आप क्लिक करेंगे रेड बटन पर तो रिकॉर्डिंग ऑन हो जाएगी। उसके बाद आपको कुछ बोलना नहीं है। अब यहाँ पर आपको रेड बटन पर क्लिक करके रिकॉर्डिंग को स्टॉप कर देना है और ऊपर राइट के बटन पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर हमारी एक silent फाइल रिकॉर्ड हो गई है। आपको इसे रीनेम भी कर देना है ताकि आपको इसका नाम याद रहे। इसके बाद आपको सेव कर देना है। सेव करने के बाद इस ऐप को बंद करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर कॉन्टैक्ट ऐप को ओपन करना है। अगर दोस्तों आप silent फाइल रिकॉर्ड नहीं कर पा रहे हैं तो silent फाइल का जो डाउनलोड लिंक है मैं आपको video के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप उस ringtone को डाउनलोड कर पाएंगे। ठीक है, तो यहां पर आपको क्या करना है, अब ऐप को ओपन करना है। कॉन्टैक्ट ऐप, ये गूगल का कॉन्टैक्ट ऐप है, आपको इसे ओपन कर लेना है। अगर आपके फोन में नहीं है तो आप इसे प्ले स्टोर से डाउनलोड भी कर सकते हैं। इसके बाद यहां पर आपको उस number को ओपन कर लेना है जिस number ki call को आप silent करना चाहते हैं। जैसे कि यहाँ पर number को मैंने ओपन कर लिया है। इसके बाद ऊपर में थ्री डॉट पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर सेट ringtone पर क्लिक करना है, तो इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अब ऊपर में आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऑन दिस डिवाइस, या हो सकता है ऊपर में फाइल मैनेजर लिखा हो या नीचे में आपको ऐड ringtone का ऑप्शन मिले। इन तीनों में से एक ऑप्शन आपके फ़ोन में आपको मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पर ऑन दिस डिवाइस पर क्लिक करना है, तो आपके मोबाइल में जितनी भी म्यूजिक वाली फाइल होगी वो सारी आ जाएगी, जितनी भी ringtone है वो सारी आ जाएगी। और आपको यहाँ पर साइड में रिकॉर्डिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, आप देख सकते हैं। अगर आपको इस तरह से रिकॉर्डिंग का ऑप्शन नहीं दिखाई दे रहा है तो आपके मोबाइल के फोल्डर के अंदर जो रिकॉर्डिंग का फोल्डर है उसके अंदर आपकी फाइल आपको मिल जाएगी। तो यहाँ पर मैं रिकॉर्डिंग पर क्लिक करता हूँ तो आप देखेंगे जो mute फाइल हमने रिकॉर्ड की है वो यहाँ पर दिखाई दे रही है। बस इस फाइल को आपको सेट कर देना है। मैंने सेट किया, अब यहाँ से बैक आ जाना है।
बैक आने के बाद दोस्तों आप देखेंगे म्यूट फाइल सेट हो गई है। अब दोस्तों हमारा काम हो गया है। अब ये बंदा मुझे कॉल करेगा तो इसकी ringtone नहीं बजेगी, इसकी कॉल म्यूट हो गई है। अब जितनी भी दूसरी incoming call आएगी तो दोस्तों ringtone बजेगी, सिर्फ इस बंदे की incoming call पर ringtone नहीं बजेगी, यानी कि इस बंदे की कॉल को मैं फुल्ली इग्नोर कर सकता हूं। अगर आप ये सेटिंग को बंद करना चाहते हैं तो बंद भी कर सकते हैं। दोबारा से आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है, सेट ringtone पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों नीचे में डिफॉल्ट ringtone आपको मिल जाएगी, कोई भी एक ringtone आप यहाँ पर सेट कर दीजिए और आपको यहाँ से बैक आ जाना है। अब ये बंदा कॉल करेगा तो ringtone बजेगी। अगर आपको ये video थोड़ा सा भी पसंद आया है तो video को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को दबाकर ऑल पर सेट जरूर करना।